ओके, तो जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे हैं जो गेट में अच्छा रैंक लेके आए हैं और वो डिलेमा में है कि मैं पी एस यूज़ जाऊँ या फिर आई आई टीज़ या आई I S C opt करूँ, तो आपके लिए मैं बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। IIT Bombay का पूरा प्लेसमेंट रिपोर्ट जो अपडेटेड है 2022 से 23 का। अभी 23 से 24 का उनके वेबसाइट पे अपडेट नहीं हुआ है, तो 22 से 23 से हम लोग एक एनालाइज कर सकते हैं कि कैसा है प्लेसमेंट, चाहे वो बीटेक का हो, एमटेक का हो, पीएचडी का हो। टोटल रिपोर्ट मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो welcome to Neospark. आप इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, सो that मैं ऐसे वीडियोज़ और भी आई आई टीज़ के बनाते रहूँ। ठीक है, तो जो लोग भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जॉब अपडेट्स एंड जितने भी इंपॉर्टेंट आपके इन्फॉर्मेशन होते हैं रिलेटेड टू गेट हो गया या विदाउट गेट हो गया, जितने भी इंजीनियरिंग रिलेटेड सब मैं इस पर बनाता हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं placement report of IIT Bombay. ठीक है, प्लेसमेंट IIT Bombay का कैसा है, अगस्त 2023 का ये पूरा आपका रिपोर्ट दिखा रहा है। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे इंडेक्स को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ दिखेगा आपको स्टूडेंट जो टोटल का टोटल यहाँ पे सारा इंडेक्स में, तो ये तो इंडेक्स दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के जब हम लोग जाएंगे तो फर्स्ट आपको ये मिलता है, this one is the first one जिसमें हाईलाइट्स दिया गया है। तो देखो total number of registered student जो है वो 2000 के आसपास है, जो एक्टिवली पार्टिसिपेट किए हैं वो 1800 के आसपास है, और उस हिसाब से कंपनी जो ऑफर दे रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। Total number of job offer जो है वो लगभग 1788। तो नट एंड सेल में नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको दिखेगा highest international salary that is equal to 3.67 crore. अब इस इसको देख के आप परेशान मत होना, ऐसा नहीं लगना भाई 3 करोड़ बना रहा है। मैं उस पर एक वीडियो बना दिया हूँ कि 1 करोड़ पैकेज कितने को मिलता है और 1 करोड़ पैकेज का इंटरनेशनल वैल्यू कितना है, उस पर मैं एक वीडियो बना दिया हूँ, आई बटन पे आप जाके देख सकते हो। तो ये है ना, हाइक मत क्रिएट कर देना कि 3 करोड़ का पैकेज है, ऐसा कुछ नहीं। इंटरनेशनल में इसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं होगी जितना आप सोच रहे हो। ये काबिल तारीफ़ है। हाईएस्ट डोमेस्टिक सैलरी जो है 1.68 करोड़, मतलब कि अगर कोई इंडिया में रह के अगर 1.68 उठा रहा है that means कि नेक्स्ट लेवल की बात है। और ये आपका ऑब्वियस सी बात है कि कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट ही उठाएंगे, तो अगर आप इलेक्ट्रिकल और ईसी से हो या मैकेनिकल से हो तो आप एक्साइट होने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है ना, ये हाईएस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये तो भाई किसी एक को मिलेगा। Average salary salary package of the selected student क्या है, 21.82 लाख पर एनम। मतलब कि अगर आप IIT Bombay में एंट्री ले लिए तो आपकी जो चांसेस ऑफ सिलेक्शन के हैं और जो पैकेज के हैं वो अराउंड 20 लाख, 20 टू 25 लाख के बीच में होने वाला है। ठीक है, चाहे आप बीटेक करो या एमटेक करो, ये सबसे पहले क्लियर रख लेना। ये करोड़ों का है ना ये गेम, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। ये किसी एक स्टूडेंट लेके जाएंगे, वो भी आपके कंप्यूटर साइंस के होंगे, गूगल या माइक्रोसॉफ्ट, ये सब बड़ी बड़ी कंपनी आती है वो देती है। अब चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका स्टैटिस्टिक्स। ये तो ऑब्वियस सी बात है, कुछ पढ़ने वाली चीज़ है अपना स्टैट्स में। यहाँ देखिएगा तो नंबर ऑफ ऑफर्स जो आपको मिले हैं इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी का वो 458, नंबर ऑफ कंपनीज जो है वो 97।
पीएसयूज भी आती है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। फोर्टीन, फोर्टीन आपके ऑफर्स आए थे और चार पीएसयूज आई थी, ठीक है, उसके बारे में भी आगे देखेंगे। और ये पूरा डिटेल है कि टोटल कंपनीज चार सौ के आसपास आई और ऑफर जो दी वो पंद्रह सौ के आसपास दी, ठीक है। ये कुछ अपना डेटा है उनका, ये डेटा हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है। यहाँ देखिएगा प्रोग्राम वाइज प्लेसमेंट डेटा की अगर हम बात करें तो एमटेक में टोटल रजिस्टर जो किए थे वो फाइव एटी थ्री किए थे, पार्टिसिपेट हुए फाइव थर्टी टू और प्लेस्ड हुए फोर सेवेंटी नाइन। अप्रोक्स जो परसेंटेज ऑफ प्लेसमेंट है वो नाइन्टी परसेंट है, मतलब कि सौ लोग अगर बैठ रहे हैं तो नब्बे स्टूडेंट उसमें से प्लेस्ड हो जाएंगे, विच इज़ गुड, बहुत अच्छा प्लेसमेंट है, ठीक है। जो आपका परसेंटेज प्लेसमेंट है बहुत बढ़िया है, ठीक है। एमटेक का स्पेशली मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट हमारे साथ एमटेक के जुड़े हुए हैं। बीटेक से ज़्यादा आपका एमटेक का प्लेस परसेंटेज प्लेसमेंट है, ये भी देख लीजिए, बीटेक का एटी एट परसेंट है, एमटेक का नाइन्टी परसेंट है। तो आप बिल्कुल ये मत सोचो कि एमटेक में प्लेसमेंट नहीं होगा, पी एस यूज़ जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। रिसर्च अगर आप अच्छा से करते हो, आपको इंटरेस्ट है कि एक दो साल और एक्सप्लोर करना है, तो एमटेक से बेहतर भाई कुछ नहीं है, चाहे वो पी एस यूज़ हो या कोई भी। ये सबका है ना अपना इंडिविजुअल, एक तरह से कह सकते हैं कि चॉइस है। जो कुछ लोग पी एस यू ऑप्ट करते हैं, कुछ लोग एमटेक करने जाते हैं, दोनों आपके इक्विवेलेंट है। अगर प्लेसमेंट या पैकेज वाइज बात करो तो एमटेक को बीट नहीं कर सकता पी एस यू, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपके लिए कुछ और इन्फॉर्मेशन है, जैसे यहाँ देखिएगा तो department wise classification of offers में देखेंगे तो डबल ई का मैं हाईलाइट कर दिया हूँ, ठीक है। दो सौ बीस ऑफर्स, उसका टू फिफ्टी सेवन, दो सौ चौदह, अराउंड two hundred plus offers आपको मिलते हैं, ठीक है, ElectricalEngineering में। बाकी ब्रांच के भी देखो, सिविल के नाइन्टी एट है, वन ट्वेंटी नाइन है, सिविल में तो इंक्रीज ही किया है। तो ये आपको डेटा उसका कुछ स्टैटिस्टिक्स बनाया हुआ है। यहाँ देखो रेंज ऑफ ग्रॉस सैलरी में देखो, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ऐसा नहीं है कि सबका है ना, सबका प्लेसमेंट एक करोड़ पचास लाख या चालीस लाख होता है, भाई उतना पैसा नहीं है किसी के पास। सीधी सी बात समझो, बिटवीन सिक्स टू एट लाख भी देखो वन ट्वेंटी फाइव ऑफर्स मिले थे और पच्चीस कंपनीज ऐसे आई थी जो सिक्स टू एट लाख की पैकेज दे रही थी, तो उसमें भी बहुत लोग प्लेस्ड हुए होंगे। एट टू टेन लाख में देखो फोर्टी फाइव कंपनीज आई थी जिसमें ऑफर्स जो मिले थे वो दो सौ एक के आसपास मिले थे। टेन टू ट्वेल्व में देखो फिफ्टी फाइव ऑफर्स जो मिले थे वो वन एटी सेवन। उसी तरह से आगे बढ़ते जाओगे तो सिक्सटीन टू ट्वेंटी के बीच में टू सिक्सटी वन ऑफर्स है, बहत्तर कंपनीज आई थी। एंड अबव ट्वेंटी देखो पचहत्तर कंपनी आई। तो हमारे लिए जानने वाली क्या बात है कि जब आपका देखोगे तो ओवरऑल ट्वेंटी एल पी ए के ऊपर नंबर ऑफ कंपनीज ज़्यादा आ रही है बाकी के रिस्पेक्ट में। देखो छः से आठ लाख में, आठ से दस लाख में, दस से बारह लाख में कंपनीज पैंतालीस, पच्चीस, पैंतालीस, पचपन है, लेकिन अबव ट्वेंटी लाख देने वाली कंपनी सेवेंटी फाइव है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारी पैकेज ट्वेंटी अबव तो होने ही वाली है, क्योंकि नंबर ऑफ कंपनीज ज़्यादा आ रहे हैं जो अबव ट्वेंटी दे सके। तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा डेटा था, इन्फॉर्मेशन था। अब सोचो यहीं पे अगर सिक्स टू एट वाले में सौ कंपनी होती तो हम समझ सकते थे भाई ऐसी भी कंपनी आती है जो सिक्स टू एट लाख की पैकेज देती है और उसमें ऑफर्स भी बहुत ज़्यादा मिलते हैं, सब लोग उसमें जाते हैं, बट इंटरेस्टेड नहीं होंगे मोस्टली। अगर आईआईटी बॉम्बे से पढ़ रहे हो तो सिक्स टू एट लाख की अगर कोई कंपनी आ रही है तो मोस्ट ऑफ द टाइम की बहुत सारे स्टूडेंट बैठते भी नहीं है।
वो ज़्यादातर बैठेंगे अबव ट्वेंटी, सिक्सटीन टू ट्वेंटी वाले में इसमें बैठते हैं, ठीक है ना। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यहाँ देखो कोई भी करोड़ में बात नहीं किया, यहाँ देखो कोई भी बोला अबव वन करोड़, अबव टू करोड़, नहीं, वो बस हाई क्रिएट करने का तीन करोड़ का ऑफर, एक करोड़ का ऑफर, यहाँ तो नहीं दिखाया भाई कि कितनी कंपनी आई, ठीक है, क्योंकि दिखाने वाला स्टैट्स ही नहीं होगा ना, एक कंपनी हार्डली ये दे सकती है, उससे ज़्यादा नहीं, तो वो स्टैट्स इसलिए यहाँ पे नहीं दिखाया गया। तो इसलिए मैं बोला कि आपको बीस से पच्चीस में ही आप एक आइडिया ले लेना कि हाँ भाई बीस से पच्चीस में ही मेरी सैलरी होने वाली है अगर मैं बीटेक या एमटेक करता हूँ तो। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एवरेज सीटीसी जो है एलपीए में अगर देखोगे तो दो हज़ार बीस से इक्कीस में सेवनटीन पॉइंट नाइन वन है, twenty one point five and twenty one point eight two. Just like inflation को बीट कर रहा है, उससे ज़्यादा कुछ मिल नहीं रहा है, समझ रहे हो ना, उसी हिसाब से इक्कीस बाईस लाख का एवरेज सीटीसी मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ इंटरनेशनल ऑफर्स देखो तो अराउंड सिक्सटी फाइव है and number of pre placement offers around one ninety four है, विच इज़ गुड अमाउंट है ना, बहुत अच्छा है। उस हिसाब से अगर देखेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ इंटरनेशनल ऑफर्स, ये हाँ यहाँ पे देखो सिक्सटी फाइव, तो नंबर ऑफ इंटरनेशनल ऑफर 65, ये जो है ना आपका एलपीए, ये तो एलपीए, ये तो ऊपर सैलरी हो गया, नीचे ऑफर्स का है टोटल नंबर, ठीक है, तो इसको सैलरी मत समझ लेना। आगे बढ़ते हैं, प्लेसमेंट आउटसाइड इंडिया अगर देखोगे तो टोटल स्टूडेंट 65 स्टूडेंट ऐसे प्लेस्ड हुए हैं जो आउटसाइड में प्लेस्ड हुए हैं, ठीक है। एमएनसी में 790 के आसपास और इंडियन कंपनीज में 661, टोटल 1516 लोग, ठीक है। अब यहाँ देखो आगे बढ़ते, एमटेक अगर देखोगे तो 406, 523 एंड 479, ये आपके comparison of number of student placed in last three years, last three years इतने लोग प्लेस्ड हुए हैं, टोटल एमटेक की बात हो रही है। उसी तरह से बीटेक का 598, 8, 544 एंड 468, तो प्लेसमेंट तो बहुत बढ़िया है भाई। आगे बढ़ते हैं, जो हमारे लिए और स्टैट्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पीएचडी स्टूडेंट का, ये तो नहीं है, इंटर्नशिप कितने को मिला वो, एंड लास्ट देखोगे तो एक और मेरे पास डेटा था जो मैं चाहता था आप, आपको एक्सप्लेन करना, वो कहाँ गया भाई, इसी में आएगा। परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस्ड में देखो, सिविल इंजीनियरिंग में अगर बीटेक की बात करो तो 83% प्लेसमेंट है, 95% एमटेक का है, बीटेक से ज़्यादा आपका एमटेक का है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा सिविल इंजीनियरिंग का। आगे बढ़ो कंप्यूटर साइंस में देखो तो बीटेक में 97% प्लेसमेंट है, 97.7, लेकिन एमटेक का देखोगे भाई 100% प्लेसमेंट है। पॉइंट समझ रहे हो, percentage of student placed computer science में 100% है। उसी हिसाब से आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रिकल में बात करोगे तो बीटेक का 86 है, 89 है, अराउंड सेम ही है, मतलब कि समझो अराउंड आपके प्लेसमेंट जो है 100 में से 13 लोग का नहीं, 11-12 लोग का नहीं होता है, इस टाइप का समझ सकते हो, ठीक है ना, बाकी लोग का हो जाता है, तो बहुत अच्छा प्लेसमेंट है यार, है ना। अराउंड समझो पैकेज 20 से 25 के बीच में ही रहेगा। तो परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट कितने प्लेस्ड हुए वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है आपके लिए, इसलिए मैं इस डेटा को भी आपको बता दिया कि आपको चिंता नहीं करना। If you are getting IIT Bombay go for it man, बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपका आने वाले टाइम में एक्सपोजर मिलेगा, और दो साल अगर अच्छे से कर लोगे ना रिसर्च तो किसी भी पीएसयू से डबल सैलरी उठा सकते हो, ये गारंटीड है।
बहुत सारे एमटेक में हमारे जो स्टूडेंट है, जैसे रित्यान ए I R seventeen है, वो वहाँ से कल्याण कल्याण भी है ए I R twenty three, ठीक है, इसी का, वो सब आपके V L S I and micro electronics से बहुत अच्छा पैकेज वहाँ से उठाया, थर्टी टू, फोर्टी, अभी तो वो फोर्टी फाइव पे है, है ना, तो फोर्टी फाइव एल पी ए के आसपास है वो, जो कि कभी पी एस यूज़ नहीं दे सकती, समझ रहे हो ना। तो इसलिए अगर आप प्लेसमेंट वाइज भी सोच रहे हो, ऑफर्स वाइज भी सोच रहे हो, पैकेज वाइज भी सोच रहे हो, तो एमटेक इज़ वर्थ। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि एमटेक अगर आप प्लान कर रहे हो तो बहुत अच्छे आई आई टी से ही प्लान करो, ना कि आप एन आई टीज़ में लोअर चले जाओ या लोअर ओल्ड आई आई टीज़ के जगह पे न्यू आई आई टीज़ चले जाओ, वहाँ प्लेसमेंट आपको नहीं मिलेंगे। तो जैसे आई I S C Bangalore का मैं दिखाया आपको, IIT Bombay का दिखाया, उसी तरह दिल्ली का भी मैं दिखाऊंगा, ठीक है, सारे आपके कानपुर का दिखाऊंगा, मद्रास का दिखाऊंगा, जो भी ओल्ड आई आई टीज़ है उसका मैं दिखाऊंगा, ताकि आपको समझ में आए कि भाई प्लेसमेंट होता है, ऐसा भी नहीं सोचने का जो यूट्यूब पे बताया जाता है कि अब तो एमटेक का कोई स्कोप ही नहीं रहा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये सब ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन अगर आपको जानना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं हो सकता है आने वाले और भी आई आई टीज़ का मैं बिल्कुल भी बताऊंगा, और आप किस में इंटरेस्ट हो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो, बता सकते हो, और साथ में आपकी कितनी रैंक है, कितने स्कोर है, उस पर भी आप नीचे कमेंट कर सकते हो, ताकि मैं गाइड करके आपको प्रॉपर बता पाऊँ कि which one is the best for you और आप उसको ऑप्ट कर पाओ, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.